हारत के यशर्ष्ष्वी प्रधानमंत्री मारनिय नरेंद्र भाई मुगती जी अपने मनोभाव प्रकट करेंगे आज हमारे राम आ गए है सदियों की प्रतिष्षा के बाद हमारे राम आ गए है सदियों का अभुत्पुर्व धैरिय अंगिनत बलिदान प्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभुराम आ गए है इस शुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई मैं अभी गर्भ गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूँ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अवरुद है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हैं हमारे राम लला अभी दिव्य मंदीर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुभूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरन ये उर्जा ये घड़ी प्रभू स्री राम का हम सब पर अशिरवाद है 22 जनवरी 2024 का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पुरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वास्यों में हर दिन एक नया विस्वास पैदा हो रहा था आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मांसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाय से अंकिद हो रही अमीट स्मृति रेखाएं साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटि को भी प्रणाम करता हो मैं माता जान की की लक्ष्मणजी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता है मैं पावन अयोध्यपुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिनके आशिरवात से ये महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियां भी कि इस समय हमारे आज पास उपस्तित है मैं इसे भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतक्यता पूर्वक नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से छमाय आचना भी करता हूँ हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए हैं आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभू राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्फे पुरबासी जनित वियोग बिबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्य वासी समग्र देश्वासी हर्ष से भर गये लंबे वियोग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वास्यों ने सेंकडो वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने दियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर वेक्त करूंगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाए प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाउं गाउं में एक सार्थ किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता अभ्यान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है कल मैसरी राम के आशिरवात से दनोश कोड़ी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम मप्रयास था वहाँ पर मैंने पुष्ट बंदना की वहाँ मेरे भीतर एक विश्वास जगा कि जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरान मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पड़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवित्र त्रिपायर मंदीर हो आंदर प्रदेश में लेपाक्षी हो स्री रंगम मैं रंगनात स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में स्री रामनात स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष कोड़ी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारती आत्मा के कन कन से जुड़े हुए है राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम बारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को छुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुष्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशों में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशिद करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंत यश्मिन हिती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस्मृतियों में परवसे लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए है हर यूग में लोगों ने राम को जीया है हर यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असीम है और राम आयन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है प्रिये देश वाचियों आज इस आइतिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारियव और समर्पन की वज़से आज हम यह शुभ दिन देख रहें राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकाश्ठा करके दिखाई है उन अंगिनत राम भक्तों के उन अनगिनत कार्शेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रणी है साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का ख्षण तो है लेकिन इसके साथ ही ये ख्षण भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्षण है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनएका भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ठ अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजी हुई गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्किल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावगता के साथ खोला है वो ये बताती हैं कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बना तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाएगे राम लला के इस मंदिर का निर्मां भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं कि निर्मां किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदिर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत्थ पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आईए आप महसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम संगधान है राम सिर्व हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बर्तमान नहीं सिर्फ बर्तमानी नहीं राम अनंत काल है साथियों आज जिस तरफ राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापक्ता के दर्शन हो रहे हैं जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में है आज अयोज्ध्या का ये उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुद्हेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है कि साथियों आज अयोध्या में केवल स्री राम के विग्रा रूप की प्रानपरतिष्ठा नहीं हुई है ये श्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्कृति के प्रति अटूट भी स्वास की भी प्रानप्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिवे मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्रानप्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन को सुखे जाए ये संकल्प हम सदियों से दोहराते आए हैं अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है ये मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है ये भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिग दर्शन का मंदिर है ये राम के रूप में राष्ट चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है राम नीती भी है राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विबु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताद्यों तक ही नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी नहें कहा है राज्यम दस सहस्त्राणी प्राप्य वर्षाणी रागबज हर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य परपतिष्ठीत हुए यानी, हजारों वर्षों के लिए, राम राज्य स्थापित हुआ, जब त्रेता में राम आये थे, तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई, हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वातियों आजयो द्यभूमी हम सभी से प्रत्येक राम भक्त से प्रत्येक भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अवसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिर्वात देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं कि आज मैं पूरे पवित्र मन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान चे आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ती हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण हैं जीने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ती सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का अधार बनेंगे और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में कुटिया में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी मा शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मा सबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे प्रतेग भारतिय में जन्मा यही विश्वास समर्थ सक्षम भग्य भारत का अधार मनेगा और यही तो है देश देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से पड़े है निशाद राज का राम के प्रति सम्मोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने हैं सभी समान है प्रत्य भारत्य में अपनत्व की बंदूत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भग्व्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार साथियों आध देश में निराशा के लिए रत्ती भर भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूं मैं तो बहुत छोटा हूं अगर कोई यह सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का स्मरणी हमें हमारी हिचक तो दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो देव से देश और राम से राष्ट का राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों लंका पती रावन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ति के ध्यानी थे लेकिन जटायू जटायू जी की मुल्य निष्टा देखिए विए महाबली रावन से भीड़ गये उन्हें भी पता था कि वो रावन को परास्त नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चनोती दी कर्तव्य की यही पराकास्ता समर्थ सच्षम भव्य दिव्य भारत का अधार है और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट के चेतना का विस्तार आएए हम संकरपले के राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल पल शरीर का कण का राम समरपन को राष्ट्र समरपन के देश से जोड देंगे मेरे देश वास्यों प्रभुसिराम की हमारी पूजा विशेश होनी चाहिए ये पूजा स्वा से उपर उटकरके समस्ती के लिए होनी चाहिए यह पूजा अहम से उड़कर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभु को जो भोग चड़ेगा वो विक्सित भारत के लिए हमारे परीश्रम की प्राकास्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य प्राकम पुर्शार्थ समर्पन का प्रसाद प्रभुराम को चड़ाना होगा इनसे नित्य प्रभुराम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वैवोशाली और विश्शित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश्वास्यों यह भारत के विकास का अमर्त काल है आज भारत कि युवाश शक्ति की पूंजी से भरा हुआ है उर्जा से भरा हुआ है ऐसी सगारत्मक परिस्थितियां पिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवाओं से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की प्रंपरा की प्रिनना है आप भारत की उस पीड़ी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चान पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रा लाग किलो मिटर की आत्रा करके सूर्य के पाँच जाकर मिशन आजित्य को सफल बना रही है जो आस्मान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना है पनंपरा की पवित्रता और आधुनित्ता की अनंतता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत सम्रुद्धी के लक्स तक पहुँचेगा मेरे साध्यों आने वाला समाए अब सभलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है ये भव्य राम मंदिर साक्षी बनेगा भारत के उतकर्ष का भारत के उदय का ये भव्य राम मंदिर साक्षी बनेगा भव्य भारत के अब युदय का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमानित हो, अगर लक्ष सामुहिक्ता और संगर्दिक सक्ती से जन्वा हो, तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संबहु नहीं है ये भारत का समय है, और भारत अब आगे बढ़ने वाला है, सताअब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुँचे हैं, हम सब ने इस युक का, इस कानखन का इत्लिजार किया है अब हम रुकेंगे नहीं, हम विकास के उचाई पर जाकर ही रहेंगे इसी भाव के साथ, राम लला के चरणों में प्रणाम करते हुए, आप सभी को बहुत बहुत शुपकामरा है सभी संतों के चरणों में मेरे प्रणाम, शियावर राम चंद्र की शियावर राम चंद्र की